इम्म्यूनिटी को बढ़ाने के लिए सही खानपान का होना बेहत जरूरी है कमजोर इम्म्यूनिटी वाले लोगों को आसानी से सर्दी इंफेक्शन और फ्लू की चपेट में आ जाते हैं ऐसे में शरीर के इम्म्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए खानपान पर विशेश ध्यान देने की जरूरत है तो आईए जानते हैं कि खानपान की ऐसी कौन सी चीजे हैं जो इम्म्यून सिस्टम को मजबूत करती है खटे फलो में विटामिन C भरपूर मात्रा में पाया जाता है विटामिन C को सफेद रक्त कोशिकाओं के उत्पादन को बढ़ाने के लिए महत्पूर माना गया है जो शरीर में इंफेक्शन से लड़ने में मदद करती है सीट्रिस फ्रूट्स में अंगूर, संत्रे, कीनू, नीबू आते हैं रोजाना महिलाएं 75 मिलीग्राम और पुर्षों में 90 मिलीग्राम विटामिन C लेने की शमता है खटे फलो की तुलना में लाल चिमला मिर्च में तीन गुना विटामिन C होता है इसमें बीटा केरोटीन प्रचूर मात्रा में पाई जाती है इंम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने के अलावा विटामिन C तुचा को स्वस्थ रखने में मदद करता है बीटा केरोटीन आखों को भी स्वस्थ रखता है ब्रोकली में विटामिन A, C और E फाइवर जैसे कई गुण होते हैं ब्रोकली सबसे सेहत मन्द सबजियों में से एक है इसे उबाल कर या कम पका कर खाना बहतर माना जाता है ताकि इसके पोशक तत्व बने रहे लहसून दुनिया के लगबग हर वियंजन में पाया जाता है इसमें जिंक की प्रचूर मात्रा होने की वजह से ये इंफेक्शन से लड़ने में मदद करता है साथ ही बलड प्रशर को भी नियंतरण में रखता है लहसून में सलफर युक्त एलिसिन नाम का योगिक पाया जाता है जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है अद्रक में एंटी इल्फमेट्री और एंटी वाइरल की गुड़ पाये जाते है जो गले की खराश और सूजन को कम करता है अद्रक सर्दीक जुखाम को ठीक करने में कारगर है इसमें कॉलेस्ट्रोल को नियंतरण करने की भी शक्ती है